नमस्ते दोस्तों, 7th Sense के इस यूट्यूब चैनल में मैं विकास Bopinwar आप सभी ट्रेडर्स लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम the game of money series के पार्ट 39 को डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे पेपर अम्ब्रेला के तहत Hanging Man और Shooting Star, और इन दोनों में से कौन सा पैटर्न बेहतर होता है वो भी देखेंगे हम दोस्तों। तो चलिए आइए आज के इस शानदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं 7th Sense YouTube channel के साथ में। ये सेशन बहुत ही शानदार होने वाला है दोस्तों, तो मैं आपसे दिल से दरखास्त करता हूं कि वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा, क्योंकि यहां से आप एक बहुत ही अच्छी चीज सीख कर जाने वाले हो। तो देखिए, अम्ब्रेला तो सभी ने देखा है, अभी बारिश का मौसम चालू है तो अम्ब्रेला तो सभी को पता है इस तरीके से दिखता है। इस अम्ब्रेला की इस जो ये कपड़े का होता है, इसको अगर हम बॉडी बोलेंगे और ये इसकी डंडी को हम लोअर शैडो बोलते हैं, ठीक है। अगर ये उल्टा भी हो जाता है अम्ब्रेला तो ये बॉडी हो जाएगा, ये अपर शैडो हो जाएगा दोस्तों। तो इसमें कंडीशन ये है, इसकी जो डंडी है ये इसके बॉडी के हाइट के दुगने, अ, साइज से भी ज़्यादा होनी चाहिए, दुगने से भी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। ये जो इसका अपर शैडो है ये इसके बॉडी के साइज के दुगने से भी ज़्यादा होनी चाहिए, है ना। दो गुना अगर इसको करेंगे हम बॉडी को, बॉडी अगर एक्स मान लीजिए तो इसका जो लोअर ये डंडी है आपको दिख रहा है, ये एक्स का दुगना यानी टू एक्स से भी बड़ा होना चाहिए, तभी हम इसको ये अम्ब्रेला टाइप के जो भी हमारे पैटर्न है सिंगल कैंडलस्टिक पैटर्न, जिसके हमने यहाँ पे आपको दो नाम बताए, Hanging Man और Shooting Star, ठीक है। तो इनको हम यहाँ पे समझने वाले। तो अम्ब्रेला तो आप समझ गए, अब मैं आपको दिखाऊंगा कैंडलस्टिक कैसे दिखेंगे इसमें। तो ये देखिएगा, यहाँ पे ये आपको कैंडलस्टिक दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये देखिए, ये अम्ब्रेला टाइप का बॉडी और ये उसका डंडी, ये बॉडी, ये डंडी, और ये उसको अम्ब्रेला को अगर उल्टा कर दिए तो ये इस तरीके से। तो इसमें ये जो बॉडी है ना, ये बॉडी होनी चाहिए, है ना, दो या तीन पॉइंट के फर्क से। जैसे मान लीजिए ये 50 है यहाँ पे तो ये 47 होना चाहिए, या फिर ये अगर 47 है तो ये 50 होना चाहिए। उसी तरीके से ये 100 है तो ये यहाँ पे, आ, तकरीबन 97, 96 होना चाहिए। ये अगर 100 है तो ये यहाँ पे 104 या 3-4 पॉइंट का चलता है, तो इतना बॉडी तो होना चाहिए, ठीक है। और इसका जो ये यहाँ पे आपको लोअर शैडो दिख रहा है या फिर यहाँ पे अपर शैडो दिख रहा है, तो ये अगर बॉडी का साइज हम अगर एक्स मान लेते हैं तो इसके डंडी का यानी लोअर शैडो या फिर यहाँ पे इस कैंडलस्टिक में अपर शैडो का साइज जो है इसके दुगने से भी ज़्यादा होना चाहिए, दुगने से ज़्यादा, दुगने से ज़्यादा, दुगने से ज़्यादा होना चाहिए। ये चीज़ आपने अगर ऑब्जर्व करी तो हाँ, आप अम्ब्रेला टाइप के कैंडलस्टिक को देख रहे हो। अब इसको हमने बोला है Hanging Man वाला कैंडलस्टिक। क्यों ऐसा बोला है, देखिए ये Hanging Man ऐसे दिख रहा है आपको, है ना, इसको लटका दिया है, इसके ये हाथ है, ये पैर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये इसका बॉडी अगर एक साइज का हो जाता है तो इसके पैर यहाँ पे जो दिख रहे हैं इसके एक्स बॉडी के साइज से दुगने से भी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो ये Hanging Man टाइप का कैंडलस्टिक आप समझ जाते हो यहाँ पे।
और यहाँ है ये Shooting Star, तो इसको Shooting Star क्यों बोला है? देखिए आसमान से गिरता तारा जो है ना, ये आसमान से गिरता तारा, इसने यहाँ पे अपर शैडो बनाया और ये तारा आपका इसने बॉडी बनाया। बॉडी अगर एक साइज का है तो इसका जो अपर शैडो जो बना है वो इसके साइज के दुगने से भी ज्यादा बनेगा, ठीक है। और यहाँ पे अपर शैडो बिल्कुल ना के बराबर होता है, होता है लेकिन बिल्कुल ना के बराबर, ना के बराबर होता है, ठीक है, ना के बराबर। अब यहाँ पे आप देख रहे हो ये रेड Candlestick है, मतलब इसका यहाँ ओपन होगा, यहाँ क्लोज होगा, यहाँ पे लो होगा, यहाँ पे हाई होगा। तो इसका ओपन और हाई जो है ना तकरीबन इक्वल ही होना चाहिए, वही होना चाहिए, अप्रोक्सीमेटली इक्वल, थोड़ा बहुत डिफरेंस चलेगा हाफ पॉइंट का, हाफ पॉइंट तक, ठीक है। बॉडी का साइज जो है तीन से चार पॉइंट का, और इसका जो ये लो है वो इसके बॉडी के साइज के दुगने से भी ज़्यादा होना चाहिए, ये कंडीशन है। यहाँ पे भी आपको हाई दिखेगा, लो दिखेगा, इसका ओपन यहाँ होगा, क्लोज यहाँ होगा, तो यहाँ पे क्लोज और हाई जो है वो इक्वल होने चाहिए अप्रोक्सीमेटली। इस Candlestick में आप देख सकते हो ओपन कहाँ होगा, यहाँ होगा, रेड होगा, मार्केट गिर रहा है ना तो क्लोज यहाँ पे हो जाएगा, ये लो हो जाएगा, ये हाई हो जाएगा। तो इसमें लोअर शैडो ना के बराबर होता है, यानी क्लोज और हाई जो है अप्रोक्सीमेटली इक्वल होता है। ओपन और हाई में तो बहुत ज़्यादा फासला होना चाहिए ना, यहाँ इसके साइज के दुगने से भी ज़्यादा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी आपको लोअर शैडो दिखाई देगा, ये लो होगा, ये हाई होगा, जबकि ये ग्रीन कलर का Candlestick है, ये ओपन होगा, ये ऊपर की तरफ क्लोज हो जाएगा। तो यहाँ लो और ओपन में अप्रोक्सीमेटली सेम ही होता है वो। तो शैडो तो होता है लोअर शैडो, लेकिन बिल्कुल छोटा सा, ठीक है, ये चीज़ आप समझ लीजिएगा। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं Hanging Man में इसका सर है बिल्कुल छोटा सा, और इसका ये दिख रहा है, ये आपको स्टार का ये पार्ट थोड़ा सा होता है, ठीक है। आप किताबों में पढ़ेंगे आपको बताया जाएगा कि इसको शैडो होता ही नहीं है, लोअर शैडो, और इसको अपर शैडो होता है नहीं, होता है, बहुत छोटा होता है। तो आप उसे Hanging Man या फिर Shooting Star बोल सकते हो। यहाँ पे आपने ये पैटर्न को समझ लिया। अब ये Candlestick कहाँ फॉर्म होंगे और इसका रिजल्ट क्या होगा और इन चारों में से कौन सा Candlestick बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट देता है वो हम देखेंगे दोस्तों। लेकिन उससे पहले मैं आपको हमारे चैनल के बारे में कुछ इत्तला करना चाहता हूं। हमारा जो 7th Sense चैनल है दोस्तों, हमारे चैनल का ये लोगो है जिसमें ऊपर 7th Sense लिखा है, डबल अंडरलाइन, ये हमारा नाम है V. V. Bopinwar, नीचे हमारा फ़ोन नंबर है eight zero eight seven double three nine six four eight पर। यही हमारे चैनल का लोगो है। और हमारे 7th Sense चैनल की प्रीमियम लाइफ टाइम तक की टेलीग्राम की मेंबरशिप आपने ज्वाइन करना है दोस्तों। इसमें आपको ये सारे जो वीडियोस है यूट्यूब पर आप देखते हो, इनकी पीडीएफ फाइलें मिलती रहेंगी, ताकि उससे आप नॉलेज दिन ब दिन गेन करते रहते हो। इसके साथ में आपको यूट्यूब पे जो वीडियोस मिल रहे हैं उसके अलावा कुछ रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल और भी बेहतर हो जाएगा। आपको Trading का बिल्कुल डर नहीं लगेगा दोस्तों, क्योंकि बहुत ही आसान तरीके से आपको Trading से इंट्रोड्यूस किया जाएगा। सारे पैटर्न, सारे चार्ट वहां पे आपको दिखाया जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे आपको चार्ट एनालिसिस भी करके मिलेगा कि आज ये हुआ है तो कल क्या होगा, इसका इफेक्ट बुलिश होगा, बेरिश होगा, ये भी सारी चीज़ें आपको यहाँ से सीखने मिलेगी।
बाद में सारे इंडिकेटर से भी इंट्रोड्यूस किया जाएगा, जिससे आपका जो है अनुभव एक्सपीरियंस काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा दोस्तों, जिसके बाद आप Trading स्टार्ट कर सकते हो, जिससे आपका लॉस जो है बिल्कुल कम होगा, ना के बराबर होगा, लेकिन प्रॉफिट बहुत बड़े बड़े होंगे दोस्तों। तो आपसे गुजारिश है कि ये लाइफ टाइम तक का एक्सेस आप टेलीग्राम मेंबरशिप के साथ में 7th Sense के, आप ऐसे ही ढूँढने मत जाइएगा, आपको 7th Sense का कोई टेलीग्राम चैनल नहीं मिलेगा, उसके बतौर आप किसी फ्रॉड के चक्कर में आ सकते हो। तो आप जब हमारे चैनल को यहाँ पे फाइव थाउजेंड रुपीज़ का कंट्रीब्यूशन करते हो, तभी आपको हमारे 7th Sense Telegram channel से एक्सेस हमारी तरफ से मिलता है दोस्तों, ठीक है। तो इसके लिए आपको फाइव थाउजेंड रुपीज़ का कंट्रीब्यूशन करना है। ये वन टाइम कंट्रीब्यूशन है, जिससे आपको लाइफ टाइम तक के लिए हमारे साथ जोड़ा जाता है इस टेलीग्राम मेंबरशिप के द्वारा, जहां पे आपके सारे डाउट्स भी क्लियर करेंगे और आपको ये सारी चीज़ों में माहिर भी बना देंगे दोस्तों। अब ये कंट्रीब्यूशन कहाँ करना है, तो कोई भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ऐप जैसे जी पे, Google Pay, Phone Pe या फिर Paytm से, जिसके लिए हमारा एकमात्र मोबाइल नंबर है दोस्तों, किसी दूसरे मोबाइल नंबर पे, किसी दूसरे यूआर कोड पे आपने ये ट्रांजैक्शन नहीं करना। हमारा ये नंबर नोट कर लीजिएगा eight zero eight seven double three nine six four eight पर, यही हमारा व्हाट्सअप नंबर भी है, आप यहीं पे हम आपके डाउट्स भी यहाँ पे पूछ सकते हो दोस्तों। तो ये नंबर हमारे लोगों में भी है, यहाँ पे भी एक बार दोहरा देता हूँ, eight zero eight seven double three nine six four eight पर आपने आपका ट्रांजेक्शन करना है, जिसके बाद में आपको तुरंत हमारे इस टेलीग्राम मेंबरशिप में ऐड किया जाता है, हमारे फैमिली मेंबर बनाया जाता है दोस्तों। और हाँ, आपका डीमैट Trading अकाउंट बना है या फिर नहीं भी बना है, तो आपसे दरखास्त है कि आपने ये अकाउंट जो है Zerodha के साथ बनाना है, जिसका लिंक मैं नीचे दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एक बार उससे अकाउंट बन जाएगा तो हमारा भी Zerodha है, आपका भी Zerodha रहेगा, तो Trading के रिलेटेड कुछ भी आधा अधूरा नहीं रहेगा दोस्तों। जो भी सीखेंगे पूरा पूरा सीखेंगे और बहुत अच्छे से सीखेंगे दोस्तों, और Trading जल्दी स्टार्ट होगा, आपका अर्निंग भी जल्दी स्टार्ट होगा। भरोसा किया है 7th Sense तक तो ये आपको धोखा नहीं देगा, ये आपको बेहतर trader बना के छोड़ेगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे इस सेशंस को पेपर अम्ब्रेला से बनी हुई Hanging Man और Shooting Star के इफेक्ट को देखते हैं कि कौन सा Hanging Man या फिर Shooting Star हमारे लिए बेहतर इफेक्ट दे सकता है। Hanging Man और Shooting Star का इफेक्ट देखने के लिए यहाँ पे दो चीजें इंपॉर्टेंट है। पहला तो है मार्केट जो है बुलिश होना चाहिए। आप देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर की कैंडल्स बनती गई है, बनते गई है और एकदम से ये अलग कैंडल यहाँ पे आपको दिख रही है ना, जो अभी हमने पढ़ी है। ये Hanging Man की तरह दिख रहा हुआ अम्ब्रेला है, तो इसको Hanging Man बोला है, जिसके इफेक्ट में आपको मार्केट गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो ये पहला इफेक्ट होना जरूरी है, मार्केट बुलिश होना चाहिए, उसके बाद में Hanging Man बनेगा, फिर मार्केट गिरेगा। Shooting Star के रिलेटेड भी वही कंडीशन है। पहले तो मार्केट बुलिश होना चाहिए, बढ़ना चाहिए, बायर्स लोग होते हैं मार्केट में, एकदम कंट्रोल उनका ही होता है, सब कुछ उनका ही कंट्रोल होता है। मार्केट बुलिश होना चाहिए, उसके बाद ऐसा Shooting Star बनेगा जिसका ये अपर शैडो होगा, लोअर बॉडी होगा, और इसकी वजह से मार्केट यहाँ पे गिरने लगेगा, क्योंकि सेलर्स लोग मार्केट में आना शुरू हो जाते हैं।
तो चलिए अब इनको और डिटेल्स में देखते हैं, इनके दोनों में कौन अच्छा है और इनके कलर्स के साथ में कौन सा कैंडलस्टिक हमारे लिए बहुत बढ़िया इफेक्ट दे सकता है, उसको भी यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। वीडियो के अंत तक आपको बहुत ही मजा आने वाला है दोस्तों। यहाँ पे समझिएगा Hanging Man बना है ना, मार्केट में पहला कंडीशन बुलिश ट्रेंड होना चाहिए था और यहाँ पे हमने ग्रीन कैंडल को देखा है। पहला condition market should be bullish, market bullish होना चाहिए। और देखिएगा मार्केट बुलिश के चक्कर में यहाँ कौन सा कैंडलस्टिक बनाना चाहिए था, ये वाला, लेकिन ये नहीं बनाया और पूरी तरीके से ये भी नहीं बनाया, दोनों भी नहीं बने, बना है कुछ अलग ही, ये इस तरीके से बना है, है ना। चाहे ग्रीन कलर का बॉडी वाला यहाँ पे आपको Hanging Man दिखे, यहाँ पे रेड कलर का Hanging Man दिखे, कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट तो गिरेगा क्योंकि चढ़ते हुए मार्केट में जहां पे बुलिश लोगों का कंट्रोल था, मार्केट बुल था, वहां पे ये कैसा कैंडलस्टिक बन गया, एकदम विचित्र, एकदम अलग। तो इसीलिए तो इसको हम पढ़ रहे हैं अलग से Hanging Man पैटर्न को, क्योंकि ये जब कैंडल बनता है तो मार्केट गिरता है और उसकी गिरने की गारंटी हम कितना देते हैं, 75% गारंटी है कि मार्केट गिरेगा। अब ऐसा क्यों हुआ, ये क्या, ये जो बनाया है ये किसने बनाया है, इसके लिए जिम्मेदार कौन है? मार्केट में तो बुलिश लोग था, लेकिन ये कुछ बनाया है अलग विचित्र जो बनाया है, इसके लिए सिर्फ और सिर्फ कौन जिम्मेदार है, सेल करने वाले लोग, बियरिश लोग। क्योंकि अब जब जो बुलिश लोग थे मार्केट में, अब ये इंडिकेट करता है कि मार्केट में बियरिश लोग आने की कोशिश कर रहे हैं, घुसखोरी करने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों, है ना। तो इन्होंने क्या किया, जबकि यहां पे आप देख सकते हो ये लो है, ये हाई है, फिर एक लो बना, फिर हाई बना, फिर लो बना, फिर हाई बना। तो यहाँ पे हायर हाइज हायर हाइज बनते जा रहे हैं और इस कंडीशन में यहाँ पे आप देखिए एक लो बना जो बहुत ही हायर से बहुत ज्यादा लो है यहाँ पे, है ना। यहाँ का हाई से लो में फासला देखिए, हाई से लो में फासला देखिए, लेकिन यहाँ पे देखिए कितना नीचे गया है ये लो, कितना नीचे, ये लो यहाँ पे एक्सेप्ट किया है, यहाँ पे ये लो एक्सेप्ट किया गया है क्योंकि ये जो हायर हाइज बनते जा रहे थे, अब यहाँ पे कोई हाई तो नहीं है, लेकिन लो कितना नीचे बना है देखिए आप। और ये क्लोज भी देखिए, इसका जो क्लोज है यहाँ ऊपर है, क्लोज ऊपर है, इसका क्लोज ऊपर है दोस्तों, इसका जो नीचे ओपन है, ओपन यहाँ से हुआ, ओपन यहाँ से हुआ, लेकिन यहाँ आप देख सकते हैं, ये देखिए ये मार्केट का ये जो, अ, क्लोज पॉइंट जो है नीचे नहीं रहा, ओपन जो है नीचे नहीं रहा, वो ऊपर चले गए, क्लोज ओपन दोनों ऊपर है दोस्तों। इसके, इसका भी आप देखेंगे, इसका यहाँ पे ओपन ऊपर होता है, क्लोज ऊपर होता है। तो ये जो क्लोज है ना, ये जो क्लोज है ये बहुत दूर चला गया इस लो से। लो यहाँ पे एक्सेप्ट किया गया है, यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो कितना बड़ा ये लोअर शैडो रहेगा, उतना ही ज़्यादा इसका बियरिश इफेक्ट रहेगा। जितना बड़ा ये बॉडी का एक साइज होता है तो इसका जो साइज है लोअर शैडो का टू एक्स है, दुगने से भी ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है।
तो ये चीज जब हो जाएगी तो ये मार्केट गिर जाएगा। लेकिन ये, ये अगर बुलिश पैटर्न रहना चाहता था तो ये भी कैंडल यहाँ पे बन सकती थी, लेकिन बनी नहीं। इसका मतलब क्या है, जो सेलर्स लोग हैं वो बढ़ चुके हैं, बायर्स लोगों के ऊपर बढ़ चुके हैं और वो मार्केट को नीचे लाना चाहते हैं। और उन्होंने अपना जो ये दिखाया है नज़रिया, वो लो बना करके दिखाया है कि हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में आ रहे हैं बुलिश लोग, आप डर जाइए, अब मार्केट में सेलिंग होगा, बाइंग नहीं होगा, ये शायद ओवरबॉट एरिया हो गया होगा, है ना। तो जिन्होंने यहाँ पे हमें चेतावनी दी है कि अब मार्केट गिरेगा। देखिए हमारी ताकत दिखी है, उन्होंने अपनी ताकत दिखाई है, इस लो को टच करके दिखाया है उन्होंने, है ना, लो को टच करके दिखा हुआ है। तो आप लोग संभल जाइए, जितने भी बाय किए संभल जाइए, हम आ रहे हैं, हम जो बेरिश लोग हैं हम मार्केट में आ रही है, संभल रहे हैं। अपना पोजीशन चेंज करना है तो कर लीजिए, क्योंकि मार्केट यहाँ पे अब गिरने वाला है। तो यहाँ पे जो भी बाय किया था वो यहाँ पे आके स्क्वायर ऑफ करे, उसको सेल कर दे, यहाँ से सेल करे और नीचे जाके फिर बाय करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये चेतावनी को समझिए, ये बियर्स ने दिया हुआ चेतावनी है कि अब सेल होगा मार्केट में। तो Hanging Man का गारंटी कितना दिया है, 75% गारंटी है कि मार्केट गिरेगा। अब इसी बतौर पे हम समझेंगे Shooting Star में क्या होता है। तो यहाँ पे देखिएगा Shooting Star, पहला कंडीशन क्या है, market should be bullish. Market में बुलिश ट्रेंड होना बहुत जरूरी है। मार्केट बुलिश है, ग्रीन ग्रीन कैंडल बनाया है, लेकिन अब ये क्या बनाया भैया, विचित्र बनता तो ये बनता बहुत अच्छा समझ में आता, ये बनता बहुत अच्छा समझ में आता, लेकिन ये क्या बना है, ये जो भी बनाया है ना, ये किसका, या यहाँ पे चेतावनी है, बियरिश लोगों का चेतावनी के है बुलिश, अब तक तू कंट्रोल में था, लेकिन अब मैं यहाँ पे अपना ताकत बढ़ा देता हूँ, मुझे यहाँ पे सेल करना है, ये ओवरबॉट एरिया होगा। और यहाँ पे ये अपर शैडो है, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था। देखिए यहाँ पे कोई कैंडलस्टिक नहीं है इधर के साइड में, इसके पैरेलल में, लेकिन यहाँ पे आपको अपर शैडो दिखाई दे रहा है और अपर शैडो का मतलब होता है सेलिंग प्रेशर। तो यहाँ पे सेलिंग प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ गया है दोस्तों, क्योंकि ऊपर की तरफ यहाँ पे शैडो आई है, ऊपर की शैडो बहुत इफेक्टिव होती है नीचे की शैडो से, है ना। अभी जो Hanging Man में देखा था नीचे शैडो था, उससे भी ज्यादा इफेक्टिव होती है अगर ये शैडो ऊपर बने, क्योंकि ऊपर क्या है, अप सेल, अपर शैडो का सेलिंग प्रेशर बहुत ज्यादा होता है दोस्तों। तो इसका बॉडी का साइज एक्स होगा और इसके शैडो का साइज टू एक्स से ज्यादा होगा। जितना ज्यादा होगा उतना यहाँ पे सेलिंग प्रेशर बनेगा, उतना ज्यादा बियरिश लोग मार्केट में आते हैं, उतनी बड़ी उसकी चेतावनी होती है हम लोगों को। तो यहाँ पे देखिएगा इसका ये लो है यहाँ पे और इसका ये हाई है यहाँ पे, इसका ओपन, इसका क्लोज, सॉरी हाँ ये, ये जो नीचे जा रहा है इसका ये ओपन होगा, यहाँ पे ये क्लोज होगा, ठीक है, तो ये देखिए बुलिश लोग थे मार्केट में, उन्होंने हाई तो बनाया, लेकिन इसका जो क्लोज है वो बहुत नीचे लाके छोड़ा है, बहुत नीचे उसको दबा दिया है दोस्तों, प्रेशर से, सेलिंग प्रेशर से उसको दबा दिया है। यहाँ पे भी देखिए आप बॉडी जो है रेड कलर की बॉडी, लेकिन इससे आगे भी चला जाके उसने रेड बॉडी भी बना दिया थोड़ा सा। ठीक है, तो यहाँ पे रेड बॉडी बनता है तो बहुत अच्छा है, क्योंकि मार्केट तो गिरने वाला है दोस्तों। ये ग्रीन कैंडल से भी बहुत अच्छा Shooting Star होता है रेड कलर का अगर बने, थोड़ा सा भी बॉडी है लेकिन रेड कलर का है और नीचे की तरफ है, अपर शाडो है और अपर शाडो सेलिंग प्रेशर को इंडिकेट करता है। तो जब ऐसा होता है तो इसका गारंटी हम 95% बियरिश मार्केट का देते हैं, क्योंकि ये Shooting Star है दोस्तों, Hanging Man नहीं है। Hanging Man का तो सिर्फ 70%, 75% गारंटी मिला, यहाँ 95% गारंटी मिलता है दोस्तों आपको कि मार्केट गिरेगा। तो आपने यहाँ पे समझा होगा Hanging Man और Shooting Star को वो किस तरह बनते हैं, क्यों बनते हैं दोस्तों। और इसी तरीके से हम यहाँ पे एक नोट डाउन कर लीजिएगा जो मैं आपको बोलूंगा, आफ्टर द अप ट्रेंड, पहला चीज तो अप ट्रेंड होना चाहिए, after the up trend Shooting Star, लेकिन कौन से कलर का, रेड कलर का, ना कि ग्रीन कलर का। रेड कलर का Shooting Star अगर बनता है तो it is a more better than any Hanging Man for pattern reversal sign. तो रेड कलर का Shooting Star होता है, जो मार्केट चढ़ रहा है उसको रिवर्स करके मार्केट गिराने वाला बनाने में इसका बहुत ज़्यादा हाथ होता है, ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव कैंडल होता है दोस्तों, रेड कलर का Shooting Star. ठीक है, तो अब तक जो हमने समझा उसको थोड़ा सा रिवाइज कर लेते ताकि चीज आपके पल्ले पड़ जाए दोस्तों। तो यहाँ पे देखिए पहला कंडीशन मार्केट बुलिश, और ये क्या बना है, ये तो बना है Hanging Man, और Hanging Man में कितना गारंटी है, 75% बियरिश का। तो यहाँ पे भी वही कंडीशन है Shooting Star के लिए, मार्केट शुड बी बुलिश, उसके बाद में बना है ये Shooting Star जिसका अपर शाडो इसके बॉडी से जो है दुगने से भी ज़्यादा बड़ा होना चाहिए, जितना बड़ा होगा उतना ज़्यादा बियरिश इफेक्ट मिलेगा, और Shooting Star के लिए 95% का गारंटी है। तो कौन बेहतर है दोनों में से, ये वाला पैटर्न की ये वाला पैटर्न? अगर आपके सामने दो कंडीशन है, दो कंपनी का चार्ट है, एक में Hanging Man है, एक में Shooting Star है, तो आप किसके साथ जाना पसंद करेंगे? ज़्यादा से ज़्यादा Shooting Star के साथ जाइएगा, यहाँ पे आपको इफेक्ट ज़्यादा मिल सकता है। ठीक है, इसका पता नहीं दोस्तों, इसका पता नहीं, ये ऊपर भी जा सकता है, लेकिन ये जो है इसका 95% गारंटी है कि नीचे ही जाएगा। ठीक है, ये समझाने के लिए मैंने यहाँ पे आपको एक आइडिया दिया है जिससे आप समझ पाओ। तो देखिए ये Hanging Man है, पहाड़ों के बीच ये हैंग हो रहा है, लटक रहा हुआ आदमी होता है। तो ये मार्केट जब बियरी बुलिश होता है ना, ये पहाड़ी है तो ऊपर की तरफ, और यहाँ पे ये हैंगिंग हो रहा है, तो हो सकता है ये अपने बलबूते पर ऊपर से भी बाहर निकले इस कंडीशन से, या फिर नीचे गिर जाए। तो नीचे गिरने की गारंटी 75% है, ऊपर से भी निकल सकता है, 25% गारंटी ऊपर से जाने का भी है, तो इसलिए इसका बियरिश होने का चांस 75% है। और यहाँ पे देखिए आसमान से गिरता तारा, Shooting Star, मार्केट जो है बुलिश है, या आकाश है, आसमान में है, ऊपर की तरफ है, और यहाँ से अब कोई स्टार गिरता है तो उसे गिरना ही है दोस्तों, क्योंकि वो ऊपर तो नहीं जा सकता। लेकिन फिर भी यहाँ पे हम बोलते हैं इसको कुछ टकरा गया ऊपर जाएगा, तो 5% चांस है ऊपर जाएगा, लेकिन नाइन्टी परसेंट चांस है कि ये गिरेगा, इसलिए आप Shooting Star वाले चार्ट के साथ जाइए। अगर आपके पास दो ऑप्शन है, Hanging Man वाला और Shooting Star वाला, तो आप किसके साथ जाना बेहतर पसंद करेंगे? Shooting Star के साथ में दोस्तों। अब इन सारे पैटर्न्स को एक बार कंपेयर करते हैं, कलर कॉम्बिनेशन को भी कंपेयर करते हैं और सबसे बड़ा सबसे बेहतरीन कैंडलस्टिक आपको दिखाते हैं जो पहाड़ी यानी ऊपर बुलिश मार्केट के बाद बनता है तो बेयरिश इफेक्ट मिलेगा। अब जवाब आपने देना है दोस्तों। देखिए यहाँ पे ये Hanging Man बना है या फिर Shooting Star बना है, ठीक है। पहला कंडीशन क्या, market should be bullish, market बढ़ना चाहिए, बढ़ते रहना चाहिए और उसके बाद यहाँ से दोनों में से कोई ना कोई एक कैंडलस्टिक बनेगा। इसका कंडीशन क्या है, बॉडी का साइज अगर एक्स होगा तो इसके लोअर शैडो का साइज टू एक्स से भी ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। इसका भी अगर बॉडी का साइज एक्स होता है तो इसका जो शैडो है अपर शैडो उसका साइज टू एक्स से ज़्यादा होना होता है। तो अब बताइएगा दोनों में से कौन सा स्टार जो है वो बहुत ही इफेक्टिव रहेगा मार्केट गिराने के लिए, ठीक है। यहाँ पे Hanging Man है और यहाँ पे Shooting Star है, तो ये अपर शैडो क्रिएट करने वाला जो है जिसने बहुत ही ज़्यादा प्रेशर से इसको नीचे गिराया है। यहाँ पे अपर शैडो पे लो सेलिंग का प्रेशर ज़्यादा रहता है क्योंकि इधर कोई कैंडलस्टिक नहीं है और यहाँ लो पे रहता है बाइंग प्रेशर, लेकिन यहाँ पे एक कैंडल है ऑलरेडी, इसके होने के बावजूद भी ये बनाया गया है, तो इसका ये हम लोअर, अ, शैडो का बाइंग प्रेशर कंसिडर नहीं करेंगे। इसके आजू-बाजू कोई कैंडलस्टिक नहीं है, इसलिए ये प्रेशर बहुत ही महत्वपूर्ण है, जबकि यहाँ कोई नहीं था फिर भी इसको दबा दिया दोस्तों। तो ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो shooting star is always better than hanging man. अब कलर कॉम्बिनेशन में आप बताइएगा कौन सा बेटर होगा। तो देखिए पहला कंडीशन जो है मार्केट शुड बी बुलिश, दूसरा कंडीशन यहाँ पे ये अपर शैडो के साथ बनेगा या फिर लोअर शैडो के साथ में कैंडलस्टिक बनेगा। तो ये वाले Hanging Man, ये वाले Shooting Star, तो सबसे बेहतर कौन है? Shooting Star. और इसमें अगर कलर देखेंगे तो मार्केट गिरने वाला है तो रेड कलर रहेगा तो और भी बेहतर रहेगा दोस्तों ग्रीन कलर से। तो इसमें भी Hanging Man में भी अगर रेड कलर रहेगा तो वो बेहतर रहेगा मार्केट गिराने में। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा गारंटी Shooting Star की होती है कि मार्केट ज़रूर गिरेगा, Hanging Man के साथ में भी गिरेगा पर गारंटी थोड़ा कम होता है, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें मैं आपको बताना चाहता था। एक बार और शॉर्टली रिवाइज कर देते हैं। तो देखिए पहला कंडीशन मार्केट चढ़ेगा, फिर या तो रेड कलर का यहाँ पे शूटिंग बनेगा या फिर ग्रीन कलर का शूटिंग बनेगा या फिर रेड कलर का हैंगिंग, ग्रीन कलर का Hanging Man बनेगा। तो इसमें से बेहतर होगा shooting star than hanging man. उसमें भी रेड कलर का जो Shooting Star होता है वो बेहतर होता है और Hanging Man में भी रेड कलर का Hanging Man होता है वो बेहतर होता है, जिसका चारों कैंडल का इफेक्ट तो एक ही है, मार्केट गिरेगा दोस्तों। थोड़ा कम ज़्यादा परसेंटेज का प्रोबेबिलिटी होता है, लेकिन Shooting Star जो है रेड कलर का उसका सबसे ज़्यादा प्रोबेबिलिटी होता है दोस्तों।
ठीक है। और अब इस कैंडल के साथ में कहाँ एंट्री करेंगे, कहाँ स्टॉप लॉस लगाएंगे, कहाँ टारगेट रखेंगे, ये सारी चीजें आने वाले वीडियोस में आपको पता चलेगी दोस्तों। अब इस वीडियो में जो बताया था वो आप तक पहुंच चुका होगा, इसमें आप माहिर हो चुके होंगे दोस्तों। यही पैटर्न बहुत ज़्यादा काम करता है, आज और कल होने वाले चार्ट में भी यही होता है। मार्केट को गिराने के लिए रिस्पॉन्सिबल कैंडलस्टिक है ये, तो आपने इसे याद रखना है और ऑब्जर्व करना है ऑनलाइन चार्ट में कहाँ ये बनते हैं और इसका इफेक्ट भी को भी आपने जांचना है, भापना है दोस्तों। इससे आप बहुत सारे पैसे बना सकते हो। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, इसका काफ़ी मज़ा आया है, तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है दोस्तों। आपकी कमेंट मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, अहमियत रखती है, प्रेशियस होती है दोस्तों। मैं उसे बार-बार पढ़ता हूँ, मुझे दिल ही दिल में आनंद मिलता है, खुशी होती है और मेरा उत्साह बढ़ता है। और इसी बढ़ते उत्साह उमंग के साथ में मैं नए-नए वीडियोज़ आपके लिए लेकर के आता हूँ। और जो नए ट्रेडर्स लोग हैं उनसे दरखास्त है, दिल से गुजारिश है दोस्तों कि अब तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करिएगा दोस्तों। इस बेल आइकन को क्लिक करने से होता यह है कि जब भी हमारा वीडियो आता है आपके मोबाइल में एक नोटिफिकेशन या फिर मैसेज जारी होता है, जिसकी वजह से आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होता है दोस्तों। और आप यूं ही Trading की दुनिया की नॉलेज में कदम दर कदम आगे बढ़ते रहते हो। और हमारा आपसे वायदा है, दावा है दोस्तों कि आपको एक बेहतर ट्रेडर बना के छोड़ेंगे। तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन शानदार खास वीडियो में, तब तक के लिए thank you.